मंच पे विराजमान इस प्रदेश के नेता माननीय मुख्यमंत्री जी श्री कमलनाथ जी, इंदौर जिले के प्रभारी मंत्री श्री बाला बच्चन जी, माननीय मंत्री श्री तुलसी सिलावट जी, हमारे युवा मंत्री आदरणीय जीतू पटवारी जी, मंच पे उपस्थित इंदौर के सांसद श्री शंकर लालवानी जी, इस क्षेत्र के विधायक रमेश मेंडोला जी, हमारे इंदौर वन के विधायक संजय शुक्ला जी, देपालपुर से विधायक विशाल पटेल जी, पाचीलाल मीणा जी, बापू सिंह तंवर जी, हमारे मंच पे उपस्थित आदरणीय शोभा ओझा जी, नेता प्रतिपक्ष फौजिया शेख अलीम जी, हमारे मंच पे उपस्थित आदरणीय टंडन जी और विशेषकर हमारे मेरे सामने विराजे इंदौर के सभी हमारे नागरिकगण, इंदौर के सभी पार्षदगण, जैसा कि आप सबको ज्ञात है कि आज का दिन सिर्फ इंदौर के लिए नहीं लेकिन पूरे madhya pradesh के लिए एक ऐतिहासिक दिन है। और इसलिए क्योंकि आज से आठ साल पहले, आठ साल पहले 2011 में indore metro की डीपीआर तैयार की गई थी। उस समय जैसा उस समय उस समय जैसा कि माननीय सांसद जी कह रहे थे, बाबूलाल गौर साहब नगरीय विकास मंत्री थे madhya pradesh के, और उसी समय देश के नगरीय प्रशासन मंत्री 2011 में मंच पे बैठे हैं माननीय कमलनाथ जी थे। संयोग से मुझे आज ही आठ साल पहले का इंडिया टुडे का आर्टिकल मिला जो मैंने आज ट्विटर पे पोस्ट किया है, जिसमें नवंबर के महीने में माननीय कमलनाथ जी ने indore metro की डीपीआर स्वीकृत की थी। जय जय कमलनाथ।
और ये तो ये तो ऊपर वाले का करिश्मा है, ये तो ऊपर वाले का करिश्मा है कि भूमि पूजन भी तब हुआ जब प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ जी बने हैं। हमारा, मैं आपको आश्वासन देता हूं, माननीय मुख्यमंत्री जी के स्पष्ट निर्देश हैं कि जिस प्रकार से हमने कुछ दिनों में ही मेट्रो की का एमओयू साइन किया था, माननीय मुख्यमंत्री जी के उस ऐसे ही आदेश हैं कि जो पूरा काम मेट्रो का है वो भी उतने ही तेज गति से चलना चाहिए जिस तेज गति से मेट्रो इंदौर में दौड़ेगा। और इस विभाग के मंत्री होने के नाते मैं आपको आश्वासन देता हूं कि माननीय मुख्यमंत्री जी का मेट्रो के संबंध में एक एक जो आदेश हमको मिलेगा उसका तुरंत हम पालन करेंगे, क्योंकि अगर माननीय मुख्यमंत्री जी को किसी की चिंता है तो इंदौर की जनता की चिंता है। जैसा कि प्रमुख सचिव संजय दुबे जी कह रहे थे कि हमने इस पूरे ट्रैक में इंदौर के जो पांचों विधानसभा शहर के आते हैं, कहीं ना कहीं हर विधानसभा भी इसमें ठीक से कवर हो रही है। एयरपोर्ट से आईएसबीटी से छोटा गणपति बड़ा गणपति, लगभग हमने पूरे शहर को एक सर्कल में इस पे लिया है। लेकिन मैं मानता हूं कि इंदौर के लिए आज के समय ये भी एक बहुत शुभ बात है कि जो हमारे मंत्री हैं आज के समय, जीतू भाई राव विधानसभा से आते हैं, थोड़ा बहुत नगर निगम का क्षेत्र राव में भी आता है। तुलसी भैया सांवेर से विधायक चुन के आए मंत्री हैं, उनका भी थोड़ा नगर निगम का एरिया आता है। तुलसी भैया की मांग है कि मेट्रो को दौड़ाओ सांवेर तक, जीतू भाई कहते हैं मेट्रो को लाओ राव तक। विशाल पटेल जी भी उसमें कह रहे हैं कि उनका क्षेत्र भी इंदौर के ही से लगा हुआ पूरा वो बेल्ट है शहर से, तो उनके यहाँ भी मेट्रो आनी चाहिए। सज्जन वर्मा जी अभी है नहीं, लेकिन उनने भी मांग की है कि देवास तक भी मेट्रो की प्लानिंग होना चाहिए। मैं आप सबको आज ये आश्वासन देता हूं, और इस बार जब बजट का भाषण हुआ था तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने मुझे कहा था कि देखो अगर ये काम ठीक से करना है, जनता की सेवा करना है, क्योंकि याद रखो माननीय मुख्यमंत्री कमलनाथ जी के कारण आज दिल्ली का मेट्रो गुड़गांव से दिल्ली से गाजियाबाद तक चलता है। तो अगर उस मेट्रो की दूरी एक जगह से लेकर दूसरी जगह तक 48-50 किलोमीटर है, तो क्यों ना कोई भी श्रद्धालु पूरे देश से आए, इंदौर में लैंड करें और वहां से सीधा मेट्रो से महाकाल के दर्शन करने उज्जैन जाए। लेकिन ये लंबी प्रक्रिया होगी, क्योंकि अभी इसका हमने विचार किया है, माननीय मुख्यमंत्री जी की सोच है, माननीय मंत्रीगण की सोच है, और मैं आपको आश्वासन देता हूं कि madhya pradesh की सरकार तुरंत माननीय मुख्यमंत्री जी के आदेश से इसकी तुरंत पूरी फिजिबिलिटी स्टडी करेगी, इसका पूरा असेसमेंट बनाएंगे, डीपीआर बनाएंगे, और मुझे पूरा विश्वास है कि आप सबके आशीर्वाद से, माननीय कमलनाथ जी की सोच से, ये जो हमारा प्रयास है कि पूरे उज्जैन, देवास और ये पूरा इंदौर मेट्रोपॉलिटन एरिया तक मेट्रो पहुंचे, इसके लिए हम आज के बाद ही पूरी तैयारी कर लेंगे। मैं मेरे भाषण में ज़्यादा और कुछ नहीं कहना चाहता हूं, मूल बात मैंने कह दी है, लेकिन जैसा कि आप सब जानते हैं कि जितनी जानकारी मेट्रो के बारे में माननीय कमलनाथ जी को है, सिर्फ दिल्ली और इंदौर ही नहीं, bangalore का मेट्रो, हैदराबाद का मेट्रो, चेन्नई का मेट्रो, ये सब उस समय स्वीकृत हुए थे जब माननीय मुख्यमंत्री कमलनाथ जी नगरीय विकास मंत्री दिल्ली में उस समय थे। आप सब ने आज यहाँ पर समय निकालकर यहाँ पर इस कार्यक्रम में आप सब शामिल हुए। आप सब जानते हैं कि आज का दिन इंदौर के लिए एक बहुत बड़ा दिन है और आप सबको मैं आश्वासन देता हूं कि इस विकास कार्य में madhya pradesh सरकार कोई कसर नहीं छोड़ेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।